अजय देवगन की बेटी nysa devgan से लेकर शाहरुख खान की बेटी suhana khan समेत कई सेलेब्स डार्क से गोरे बनने पर हुए troll. Number one Nysa Devgan. Social media radar पर अजय देवगन की बेटी सही है, क्योंकि दोस्तों के साथ उसकी छुट्टियों की तस्वीरें इंटरनेट पर वायरल हो रही हैं और नेटिजन्स शांत नहीं रह सकते और लड़की को ट्रोल कर रहे हैं और सवाल कर रहे हैं कि वो इतनी गोरी कैसे हो गई। नंबर टू दीपिका पादुकोण। दीपिका पादुकोण जो अपने पिछले रंग की तुलना में थोड़ी हल्की दिखती हैं, उन्हें भी स्किन लाइटनिंग ट्रीटमेंट करने के लिए ट्रोल किया गया था और उनसे इस पर एक सवाल भी पूछा गया था और उनका जवाब स्वयं व्याख्यात्मक था। कथित तौर पर अगर उन्होंने स्किन लाइटनिंग सर्जरी करवाई है तो उन्हें सेंड किया गया है, जिसमें कहा गया है कि वो लोग कौन करते हैं। Number three niya sharma. Naagin four actress niya sharma ने हाल ही में एक अवार्ड नाइट में शिरकत की। अभिनेत्री हमेशा की तरह धमाकेदार लुक में नजर आई। niya sharma ने ब्लैक कलर का आउटफिट पहना था जिसके किनारों पर कट्स थे और ये काफी जोखिम भरा था। हालांकि निया को उनके बोल्ड आउटफिट के लिए ट्रोल नहीं किया गया था। नेटिजन्स ने उन्हें उनके ग्लैम मेकअप के लिए ट्रोल किया और उनसे पूछा कि वो इतनी गोरी कैसे लग रही थी वगैरह वगैरह। नंबर फोर suhana khan. वैसे सिर्फ अजय देवगन की बेटी ही नहीं बल्कि शाहरुख खान की बेटी भी अक्सर अपने रंग को लेकर आजमाई जाती हैं। यहाँ तक कि उन्होंने काली कहे जाने वाले पोस्ट को शेयर किया था और उन्होंने ट्रोलर्स का और भी नाम लिया था। हाल ही में उन्हें नेटिजन्स द्वारा अचानक गोरी त्वचा के लिए चुना गया था। नंबर फाइव remo d'souza. अगर आपको लगता है कि भारत में लोग महिलाओं की त्वचा के रंग के प्रति जुनूनी हैं, तो ही अपने तथ्य की जांच करें। remo d'souza को भी उनकी त्वचा के रंग के लिए काला कहा जाता है और क्या क्या नहीं। उन्होंने इस जातिवाद से आहत होने की बात भी स्वीकार की थी, लेकिन आज उन्हें सांवले होने की तुलना में गोरी त्वचा के लिए चुना जाता है। नंबर सिक्स काजोल। बॉलीवुड में अपने करियर की शुरुआत करने वाली काजोल को एक सांवली सुंदरता के रूप में जाना जाता था, लेकिन आज वो शुरू से ही काफी गोरी हैं और अक्सर अपनी त्वचा को गोरा बनाने के लिए आलोचना और ट्रोलिंग का सामना करती हैं। हमें आश्चर्य है कि ये ट्रोलिंग कब खत्म होगी। वेल दोस्तों, अभी के लिए बस इतना ही। मिलते हैं आप लोगों से अगली वीडियो में एक और इंटरेस्टिंग और मसालेदार खबर के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।